हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर नवीन अलावादी पल्मोलोजिस्ट एंड अस्परेटरी फिजीशन आज आपके सामने एक बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक पे विडियो लेकर के आया हूँ प्लमोनेरी फंक्षंट टेस्ट या इसको हम स्पाइरोमेटरी भी बोलते हैं यह एक मशीन होती है जिसके माध्यम से हम पेशेंट से ब्लोग आउट करने को बोलते हैं सांस प्रिशर से फेकने को बोलते हैं और कुछ कर्व यह ग्राफिकल रिप्रेजेंटिटिव फॉर्म मे उसके lungs की capacity और volumes आ जाते हैं और उन volumes और capacity को देख करके हम काफी कुछ patient के बारे में अनुमान लगा सकते हैं और काफी हद तक confirm भी कर सकते हैं कि patient को किस टाइप की विमारी है और आगे कौन से test करने हैं और किस तरीके की दवाईयां देनी है तो आईए शुरू करते हैं आज का यह topic PFT या spirometry दो तरीके की lung diseases होती हैं अगर आप यह समझ गए तो फिर इसका मेला पूरा PFT आपको पता चल जाएगा एक होती है obstructive lung disease जो हवा के pipe होते हैं या broncus होते हैं उनकी wall में narrowing हो जाती है जैसे या broncus की wall है उसकी wall में ये narrowing हो जाती है और हवा जाने का रास्ता कम बचता है restrictive में क्या होता है कि जो हमारे lungs होते हैं वो shrink हो जाते हैं जो broncus है वो तो खुले रहते हैं ब्रोंकस तो खुले रहते हैं लेकिन जो lung का structure है वो narrow हो जाता है श्रिंक हो जाता है और लंग्स छोटे हो जाते हैं श्रिंक हो जाते हैं लंग्स तो इसे हम बोलते हैं restrictive तो हमें PFT से मेलनी यही पता चलता है कि patient को obstructive lung disease है या restrictive lung disease है या PFT normal है क्योंकि जो obstructive diseases होती है वो होती है जैसे अस्थमा हो गया COPD हो गई और restrictive diseases होती हैं कि जैसे ILD हो गई तो आईए शुरू करते हैं कि इसको हम करते कैसे हैं मैं आपको live demonstration दे करके आज ये PFT सिखाने वाला हूँ ये mouthpiece है जहां से हम blow करेंगे इसके अंदर इसके अंदर turbine होती है जो कि गूमती है जब हम blow करते हैं और यहां पे computer पे एक graphical representation form में लंग की values और capacities आ जाती है आईए मैं आपको सिखाता हूँ इसको करना कैसे है सबसे पहले मैंने जाकर के यहां पर एक form आया था जिसमें अपना name, age, sex कौन सी position में हम कर रहे हैं और smokers हैं या नहीं हैं वो सब डाल करके मैंने data save कर लिया अब इसमें यह machine कहा रही है कि pre-medication यो post-medication pre-medication मतलब inhaler देने से पहले और post-medication हम tick करेंगे जब हम patient को inhaler देने के बाद में करते हैं और दोनों को हम compare कर लेंगे अब pre-medication में हमने यहां पर click किया है और यहां पर हम okay कर रहे हैं okay करने के बाद यहां पर एक fvc लिखा है fvc fvc means forced vital capacity बोलके हमने यहां पर इसको start के फिर अंदर खीचना है सांस को और यहां पर एक graph बन जाएगा जब हम सांस छोडेंगे तो यह इसके उपर curve बनेगा जैसे कि यह जो curve है यह flow volume loop है यह flow है y axis पे flow है और इधर volume है तो जब हम सांस छोडेंगे तो यह उपर वाला loop है इसको हम बोलते हैं expiratory loop और यह होता है inspiratory loop यानि कि जब हम सांस लेंगे तो ऐसा loop बन जाएगा आईए मैं आपको करके दिखाता हूँ relax पहले एकदम relax हो जाएंगे तीन सांस लंबी लेंगे छोड़ेंगे जोर की सांस लेंगे इसको मूँ में लगाएंगे और 6 सेकिंड तक blow करेंगे expiratory करेंगे आपने देखा लूप बना अब हमने इसकी values को अगर जानना है तो हमने results पर क्लिक किया आप देखेंगे FVC मेरा आ रहा है 98% FEV1 आ रहा है 99% और जो FVC और FEV1 का जो ratio है वो भी normal आ रहा है यानि कि ये normal PFT है क्योंकि मुझे कोई बिमारी नहीं है तो अब ये FEV1 वैसे इसमें बहुत सारी values होती है 10 से भी ज़्यादा values होती है इसमें lung age भी आ जाता है और ये भी आ जाता है कितने second तक हमने साथ छोड़ा है लेकिन जो mainly 3 values हैं वो है FEV1 FVC और उनका ratio आईए अब जानते हैं कि ये FEV1 FVC और उनका ratio क्या चीज होती है अगर कोई obstructive disease है उसमें क्या होगा कि FEV1 FVC थोड़ी कम होगी कम दोनों होगी लेकिन FEV1 ज़्यादा कम होगी तो जब हम इनका ratio निकालेंगे FEV1 और FVC का तो ratio क्या होगा ratio कम हो जाएगा क्योंकि उपर वाला जो value है वो ज़्यादा कम हो रही है नीचे वाली value कम कम हो रही है तो जो ratio होगा overall ratio कम हो जाएगा अब इसका meaning क्या है इसका मतलब क्या है वो समझाने के लिए मैं आपको थोड़ा सा lunges का diagram बताता हूँ ये हमारे lunges हैं ये trachea है right main bronches left main bronches आगे जाके ये कई सारे भागों में बढ़ जाती है अब इनके bronches की tip पे elveli लगे होते हैं जो air sec होते हैं ये गुबारे नुमा अकरती होती है अब ये elveli मैंने यहाँ पे बना दिया ठीक है अभी आप ये समझें कि इसमें होता क्या है कि ये जो narrowing होती है इसमें ये bronches में होती है जो मैंने आपको बताया था thickening हो गई तो जो balloon से बाहर निकलने का हवा का रास्ता है वो narrow हो गया balloon पे ज़्यादा फरक निपड़ता लेकिन जो निकलने का रास्ता है वो narrow हो गया क्योंकि अस्थमा में ब्रॉंक्यल वॉल की थिकनिंग हो गई अस्थमा में ये COPD में तो हवा निकलने का रास्ता नेरो हो गया नेरो होने की वज़र से FEV1 जादा कम हुआ और फाइनली जब FECB कम होता है तो फिर FECB थोड़ा सा कम होता है तो जो ratio है वो बढ़ जाता है रेस्क्टिव लंग डिजीज में क्या होता है जो लंग्स है हमारे श्रिंक हो गई छोटे हो गई लंग्स ठीक है? उसके बाद ये जो बलून होता है बलून भी छोटा हो जाता है suppose करो ये बलून था यह ओर छोटा हो गया बलून और airway तो छोड़ा से छोटा होता ही है लेकिन बलून जादा छोटा होता है थोड़ा कम हुआ और FVC जो बलून होता है वो जादा कम हो गया तो इन दोनों का जो ratio है ratio क्या होगा बढ़ जाएगा तो इसे हम बोलते हैं आप सकता है पैशन को बहुत ज़ादा रेस्परइटरी ब्रॉंको डीटर थेपी जो हम देते हैं बहुत जादा देने का जुरत नहीं है हो सकता है पेशन को जो खांसी हो रही है सांस पूल रही हो वो GARD की वज़े से हो रही हो acidity की वज़े से हो रही हो या psychogenic breathlessness होता है जो लोग ज़्यादा सोचते हैं उनको भी होता है या anxiety से होता है या वो हुरा हो अस्थमा होगा या फिर COPD होगी या फिर bronchic tesis होगी brain का center होता है उसकी कोई pathology है तो हमारा जो respiratory system जो ब्लो करता है जो सांस लेने के लिए हमें प्रेरित करता है वो ही weak हो जाता है तो हम सांस नहीं ले पाते या chest wall weak हो गई है या neuromuscular कोई deformity है या kyphoscoliosis है बहार से chest compress हो रही है rib deformity है या फिर कोई ILD है इन सम में हमें restrictive lung disease मिलती है अपने end में मैं आपको एक curve भी दिखा दूँगा जिसको curve को देख करके और इन values को देख करके आप ये idea लगा सकते है I hope friends मैंने आज ये वीडियो बहुत अच्छे से बहुत detail में पढ़ाया है spirometry का PFT का I hope आपको ये पसंद आया होगा इस वीडियो को please like कीजेगा share कीजेगा और हमारे चैनल को subscribe कीजेगा Thank you